जय हिंद भाइयों, आज हम सीखेंगे प्लॉट की सही तरीके से माप कैसे करें। जब हम प्लॉट खरीदते हैं तो जाने अनजाने में हमारे साथ धोखा हो जाता है या धोखा कर दिया जाता है, और वो धोखा कैसे करते हैं और कैसे हो जाता है उसके बारे में आज हम सीखेंगे। जैसे मान लो एक प्लॉट है और उसकी लंबाई है बाईस फुट आठ इंच और चौड़ाई है पंद्रह फुट छः इंच। तब हम अपने प्लॉट की माप करवाते हैं या उसे नपवाते हैं, तब वो लोग हमारे साथ या तो जानबूझकर करते हैं या अनजाने में करते हैं। जानबूझकर करे या अनजाने में करे, लॉस तो जो प्लॉट खरीद रहा है, ज़मीन खरीद रहा है, उसी का होना है। अभी देखो बाईस फुट और आठ इंच लंबा और पंद्रह फुट और छः इंच चौड़ा एक प्लॉट है। अब उसकी माप हो रही है और वो माप कितनी होगी, जो मापते हैं जनरली, जो धोखा करते हैं वो कैसे मापते हैं और एक्चुअल में माप क्या होना चाहिए वो मैं आपको बताता हूँ। अगर कोई भी आयताकार अगर क्षेत्रफल है, यानी आयताकार कोई प्लॉट है या खेत है, उसकी उसका क्षेत्रफल निकालने के लिए हम क्या करते हैं, लंबाई गुणा चौड़ाई, ये होता है। तो अब ये प्लॉट है, इसकी लंबाई है बाईस फुट आठ इंच, तो इसे लिखते हैं बाईस दशमलव आठ और चौड़ाई है पंद्रह फुट छः इंच, तो पंद्रह दशमलव छः। तो इसका क्षेत्रफल आया तीन सौ पचपन दशमलव छः आठ। ये फुट में दिया है तो ये हो गया तीन सौ पचपन दशमलव छः आठ वर्ग फुट। ये हो गया आपका प्लॉट, ये हो गई आपके प्लॉट की माप, यानी आपका प्लॉट है तीन सौ पचपन दशमलव छः आठ वर्ग फुट। तो अब आपके साथ आपका जो प्लॉट है वो माप सही हुई या गलत हुई, अब मैं सही तरीके से बताता हूँ कैसे आपका प्लॉट सही मापने का तरीका क्या है। ये प्लॉट सही मापा है गलत मापा है वो हम जानेंगे। सबसे पहले तो बाईस फुट आठ इंच, तो बाईस दशमलव आठ लिख लिया, पंद्रह फुट छः इंच पंद्रह दशमलव छः लिख लिया, ये गलत है। हमें सही तरीका क्या होता है, जो जो यहाँ जो राशि दी है ये फुट में दी है और इंच में दी है, या तो इसे फुट में ही चेंज करो या इंच में ही चेंज करो। तो सबसे पहले बाईस फुट और आठ इंच, बाईस फुट आठ इंच को हम फुट में चेंज करेंगे। तो फुट तो ज्यों की त्यों है, आठ इंच को फुट में कैसे चेंज करें, तो सबसे पहले हमें पता है कि बारह इंच में एक फुट होता है, बारह इंच बराबर एक फुट होता है। तो एक इंच बराबर कितना हो जाएगा, एक बट्टे बारह फुट, एक बट्टे बारह फुट। हमें चाहिए कितना, आठ इंच में कितना फुट होता है, तो आठ इंच के लिए कितना हो जाएगा आठ बट्टे बारह, और इसे काटेंगे दो बार, इसे तीन बार, ये आ जाएगा दशमलव छः छः। तो बाईस फुट और आठ इंच का सही माप हुआ बाईस दशमलव छः छः फुट, ये सही है। अब अगला है उसकी चौड़ाई के बारे में बात करते हैं। उसकी चौड़ाई है पंद्रह फुट और छः इंच, तो पंद्रह तो ज्यों की त्यों, और छः इंच को फुट में बदलेंगे तो देखो एक इंच बराबर बारह फुट हैं, तो छः इंच बराबर हो जाएंगे छः बट्टे बारह। तो इससे ये दो बार कट गया, इसका इसमें देंगे तो पॉइंट फाइव फुट, तो ये हो गया पॉइंट फाइव, ये हो गया पंद्रह दशमलव पाँच फुट। अब हम इसका क्षेत्रफल निकालेंगे, तो क्षेत्रफल निकालने का सेम वही फॉर्मूला है, लंबाई गुणा चौड़ाई। तो बाईस दशमलव छः छः गुणा पंद्रह दशमलव पाँच, और इन दोनों का गुणा करेंगे तो लगभग आएगा तीन सौ इक्यावन दशमलव दो तीन, तीन सौ इक्यावन दशमलव दो। तो आपने देखा कि जैसे उसने जो फुट और इंच को दशमलव में डायरेक्टली बदल दिया तो क्षेत्रफल आया तीन सौ तीन सौ पचपन दशमलव छः आठ वर्ग फुट। लेकिन अगर हम सही तरीके से करेंगे तो क्षेत्रफल आया तीन सौ इक्यावन दशमलव दो तीन फुट। यानी उसने जैसे नापा बिल्डर ने या जैसे हम जमीन ले रहे हैं इस तरीके से, तो हमारे को कितने का फर्क पड़ा, यानी चार दशमलव चार पाँच फुट जमीन उसने हमें कम माप दी। चार दशमलव चार पाँच फुट, इतनी छोटी सी जमीन में इतना अंतर आया। ओनली जमीन की माप है तीन सौ इक्यावन दशमलव दो तीन और उसमें ही हमें चार दशमलव चार पाँच फुट का अंतर आया है। अगर मान लो यही जमीन तीन हजार रुपये वर्ग फुट है, यही जमीन तीन हजार रुपये वर्ग फुट है, तो आपको लॉस हो जाएगा लगभग तेरह हजार तीन सौ पचास रुपये का। तो दोस्तों, अगर आप जमीन खरीद रहे हो और ज़मीन की लंबाई फुट और इंच में दी है तो सबसे पहले जो इंच है उसे फुट में कन्वर्ट करो और उसके बाद उसका क्षेत्रफल निकालो, वो सही क्षेत्रफल है, ना कि जो फुट और इंच दिया है उसे डायरेक्ट दशमलव में लिख दो। जैसे बाईस फुट आठ इंच दिया है तो बाईस दशमलव आठ लिख दिया। ऐसे लिखने से आपका बहुत ज़्यादा लॉस हो सकता है। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा? अगर आप ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।